तो आज हम बात करेंगे दस बड़ी खबरों के बारे में तो चले शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर से राची में एक लिक पर अप राधियों का पूरा डाटा स्क्रीन पर आ जाएगा राची के सिटी एस पीस और अपके पहल पर पुलिस के ओर से एक आप तैयार किया गया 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 राची के खेल गाउं थाना छेत्र के गाड़े गाउं के पांचोली में गुरुबार की देर रात विवायता ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर पती की कला दबाकर हत्या करती दसला के नामी नकसलिय महराज प्रमाणेक के आत्म समर्पन की वज़ा खास है उसके पास अलग रास्ता नहीं था संगठ ने उसे किनारी लगा दिया था पुलिस पीछे पड़ी थी हालात को देखते हुए उसने आत्म समर्पन का रास्ता ही बैथर समझा जारखंड के बला मुझुला अंतरगत सद बर्वा थाना चेत्र के प्रेम लाइन होटल के निकर्ट शुकरवार के देर रात एक ट्रक ने स्कूटी को टक कर मार दी उससे स्कूटी सवार 40 परशी है समीर टोपो की घटना स्थल पर ही मौत हो गए सिटे सेंटर यानि गांधी चौक की बदल रखी सूरत आसपास के पार्क का भी ऐसे किया जा रहा काया कल्प नाइट शिल्डर स्थित अमरिट मेडिकल स्टोर से 20 प्रतिशत से लेकर 80 प्रतिशत रियाएट पर मरीजों को दवाई मिल रही है कैंटीन की सुविधा आरंब हो गई है बिहार में जडियों की दो महत्वंपूर बैठे के आज और कल हो सकती है नितिश और आरसीपी की मुलाका बिहार में बोली भाजपा, तेज अस्वी, यादव और तेज प्रताप की लड़ाई में बुझने वाली है लाल टेंग, हो चुपी के शुरुआ मुंगेर में गुरुवार की देर रात, बदमाशों ने किसांगी गुली मार कर हत्या कर दी, मामने में 11 के खिलाफ केस दर्ज करवाया गया गए, इस हत्या कांड के बाद इलाके में संसनी फैल गई, और पुलिस से तफ्तीश में जुड़ गई गई कक्षातीन की मासूम छात्रा पर गंदी नजर डालने वाला शिक्षक दोशी कराब, सुपॉल में 31 अगस्त को कोट सुनाएगी फैसला खबरों में अप तक लिवस इतना गी, मिलते हैं फिर ऐसे ही 10 बड़ी खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और देखते रगे स्टार्डी न्यूज